नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सबका पुनम सिंग रेसिपीज में और मैं पुनम आज फिर से आम की रेसिपी लेकर आए हूँ फ्रेंट्स तो यह रेसिपी है आप कि घर में कुछ मीठा ना हो खाने का महमान आ जाए अचानक से और मौसम हो आम का तो आप फटा फट यह रेसिपी बना सकते हैं फास्टिंग के लिए भी यह रेसिपी बहुत ही इनर्जी वाली है फ्रेंट्स तो सावन का महिना भी आ रहा है तो उसमें भी आप यह सुमवारी में शिवरात्री में यह रेसिपी बना कर खा सकते हैं तो यहां हम चलिए बताते हैं पूरी रेसिपी की कैसे बनाए हैं तो हम ले लेंगे आधा लिटर अमूल दूद कोई भी दूद आप ले सकते हैं स्वादिश लगते हैं यह रबड़ी आम की रबड़ी इसे कहेंगे हम तो दूद को हमें उबाल लेना है अच्छी तरह से दिरे-धिरे आँच पर चला-चला कर हम इसको उबाल लेंगे तेज आँच नहीं रखना है बरतन छोटा रहने से उबल कर गिर भी जाएगा फ्रेंट्स तो देखे इसको चलाते हुए ही हमें अच्छी तरह से उबाल लेना है अब इसमें हम कुछ से फ्रों डाल देंगे कुछ धागे केसर के इससे स्वाद भी आता है अच्छा और कलर भी अच्छा आता है तो इधर हम बदाम ले लिये हैं कुछ काजू और किसमिस चारपा जहरी इलाईची सब को हम इसमें डालेंगे तो ड्राइप रूट्स को हम काट लेंगे अच्छी तरह से किसमिस को नहीं काटेंगे लेकिन काजू बदाम को हम बिलकुल बारिक इसका काट दिये हैं तो जब यह मुह में आता है मलाई के साथ तो बहुत ही स्वादिश लगता है ड्राइप रूट्स तो चलिए अब इसको हम डालते हैं दूध में जो दूध बॉयल किया है तो देखिए केसर से कितना सुन्दर कलर आया है दूध का तो इसमें हम डाल दिये इसको हमें चला चला कर ही गाढ़ा कर लेना है छोड़ना नहीं है नहीं तो यह चिपक जाएगा तली में जब भी दूध का आइटम आप बनाए चीज बनाए आप मोठी तली का बरतन जरूर यूज करें तो यहां हम ले लिए हैं मिल्क पाउडर करीब 50 ग्राम मिल्क पाउ होगा और स्वादिष्ट भी लगेगा इसमें आएगा मावा का फ्लेवर तो देखिए इसे अमुल दूध डालें आप पाउडर गोल कर तो चलाते रहें नहीं तो एक मोठा लेयर पकड़ लेता है तली में बीच बीच में हमें चला चला कर मिडियोम टिलो फ्लेम पर ही हम इसको पकाए हैं अब यहां हाफ बोल डालेंगे चीनी चीनी भी करी 50 ग्राम होगा क्योंकि आम का अपना फ्लेवर है दूद का फ्लेवर है तो चीनी इसमें कम ही हम यूज करेंगे जिनको ज्यादा मीठा पसंद हो वो डाल सकते हैं तो देखिए सब चीज डालने के बाद अच्छी तरह से उबाल आ गया है रबडी में तो रबडी को हम अब उटार कर और ठंडा होने के लिए रख देंगे इसे गर्म यूज नहीं करना है बिल्कुल ठंडा जब ठंडा हो जा तो आप इसे फ्रीज में रख दें अब जब तक दूद ठंडा हो रहा है रबडी टुकडा टुकडा में काट सकते हैं या फिर अगर गोला इस्पून हो तो आप सुन्दर लगने के लिए इसे अलग सेप भी दे सकते हैं चीज वही रहता है अंदाज बदलते रहता है फ्रेंट स्वाद भी वही रहता है केवल इसको नया लुक देने से हमारी रेसिपी और अच्छी हो जाती है तो हम इसको नया लुक देने के लिए ही ऐसे चमच की साहता से काट सकते हैं आप चाकू से स्लाइस भी बना सकते हैं स्क्वाइर में भी रेक्टेंगल में भी काट सकते हैं जैसे आप एक चाप वैसे आप काट सकते हैं तो ये जो रेसिपी है ये मेरा का फेबरेट है जब तक आम मिलते रहता है पूरे सीजन आम के सीजन में मैं कभी प्लेन दूध में कभी रबड़ी जैसा बना कर जैसा आज बना रही हूं यह फास्टिंग में जरूर मैं यूज करती हूं और सबको बहुत अधिश्ट भी लगता है पसंद भी आता है भोग भ सारे आम का पल्प निकाल लिये हैं गोले गोले पीसेज में तो देखे यहां सब बंद कर तयार हो गया पीस जो थोड़ा बहुत इसका जूस आया है उसको भी हमें यूज कर लेना है फेकना नहीं है इधर जो हमारा रबड़ी है बिल्कुल ठंधा हो चुका है अब हम इसको एक चौड़ी तली वाली सर्विंग प्लेट में इसको हम पलट लेंगे सर्विंग बोल में तो देखिए ठंधा होकर थोड़ा सा लेयर पकड़ लिया है इसका लेकिन वो जला नहीं है स्वादेश वैसे भी बच्चे खा जाते हैं उसको छुड़ा कर तो अब हम क्या कि अब इसमें जो आम कापी से हम काटे हुए हैं निकाले हुए हैं उसको हम डाल कर और मिला देंगे रबडी में और इसे आप फ्रीज में ठंधा करके खाईए तो और स्वादिश लगता है ऐसे भी आप खा सकते हैं लेकिन एक से दो घंटा आप फ्रीजर में भी रख सकते हैं और फ्रीज में भी फ्रीजर में रखना हो तो आदा गंटा रखें और ऐसे फ्रीज में रखना है तो आप 2-5 घंटे तक इसको रखिए ठंधा होने के बाद खाईए बहुत ही स्वादिश लगता है तो और कुछ आम के टुकड़ों से हम इसको और गार्निस कर देंगे और नई रेसिपी का लुफ्त उठाई है फ्रेंट्स आम और दूद तो सबको पसंद है तो यहां हम आम के स्लाइस डाल दिये और अब कुछ ड्राइप्रूट्स जो हम रखे हुए थे उसको हम गर्निस कर देंगे उससे तो बदाम काजू और चेरी से हम इसको गर्निस कर द आप महमान आए तो भी आप जटपट बना सकते हैं खीर और सेवई तो बराबर बना कर खिलाते हैं महमान को तो आम के सीजन में यह रेसिपी भी आप जटपट बना कर खिला सकते हैं तो रेसिपी कैसी लगी जरूर हमें कमेंट करके बताईएगा लाइक शेर कमेंट बनता ह friends thanks for watching फिर मिलेंगे बबाइ